Hi friends, welcome to my channel cook with Upasna. आज मैं आप लोगों के लेके आई हूँ राई वाली हरी मिर्ची की अचार। इसे बनाना बहुत ही आसान है, ना इसमें तेल है ना मसाला है, फिर भी ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में और बहुत ही जल्दी बन के रेडी भी हो जाता है और ये अचार खाने के टेस्ट को दुगना भी बना देता है। तो चलिए फिर बनाते हैं। राई मिर्ची बनाने के लिए मैं यहाँ पे ये बड़ी साइज़ वाली हरी मिर्ची ली हूँ, इसे अच्छे से धो के पोंछ ली हूँ। यहाँ पे मैं बड़ी साइज़ वाली मिर्ची इसलिए ली हूँ कि बहुत ही कम तीखी होती है, ना के बराबर होती है, जिसे बच्चे भी शौक से खाते हैं। आप चाहें तो छोटी वाली हरी मिर्ची होती है उसे भी बना सकते हैं। अब इस मिर्ची को हमें काट करना है, छोटे छोटे साइज़ में काटना है, बहुत बड़े साइज़ में नहीं काटना है। देखिए इतने बड़े साइज़ में हमें काटना है। और इस मिर्ची की खास बात ये होती है कि ये बिना तेल की बनती है और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। अब इसी तरह हम सारे मिर्ची को काट लेंगे। अब देखिए हमने सारी हरी मिर्ची को काट के रेडी कर लिया है। अब इसमें हम राई को मिक्स करेंगे। मैं यहाँ पे राई का पाउडर बना ली हूँ। यहाँ छोटे साइज़ वाली राई लेनी है, बड़े साइज़ वाली राई नहीं लेनी है, जो सरसों जितनी बड़ी रहती है। अब उसमें नमक डालेंगे। नमक इसमें थोड़ा ज़्यादा डालना है। मैं यहाँ पे एक चम्मच नमक ली हूँ। अब इसमें नींबू का जूस डालेंगे। यहाँ पे मैं तीन नींबू का जूस निकाली हूँ। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। अब एक स्पून से मिक्स कर लेंगे अच्छे से कि पूरी राई, नमक और नींबू का जूस पूरा मिर्ची में अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी देखिए मिर्ची में अच्छे से मिक्स हो गया है। स्टार्टिंग में नींबू थोड़ा सा कम रहेगा, लेकिन जब मिर्ची में नमक पड़ता है तो मिर्ची से भी पानी रिलीज़ होता है, तो नींबू का रस बहुत ही बढ़ जाएगा। ये ध्यान रखें कि एक ही बार बहुत ज़्यादा नींबू का रस ना डालें। अब हम इस मिर्ची को दो से तीन दिन के लिए धूप में रखेंगे। उसके लिए अब एक कांच का कंटेनर लेंगे और उसमें हम सारी मिर्ची को डाल देंगे। अब इसे धूप में दो से तीन दिन के लिए रख देंगे तो ये बहुत ही अच्छी तरह से मिर्ची सॉफ्ट हो जाएगा। अब देखिए हमने सारे मिर्ची को इसमें डाल दिया है। अब इसे हम दो से तीन दिन के लिए इसे कवर करके धूप में रख देंगे। देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन दिन हो गया है। अभी अचार बन के रेडी हो गया है। पहले इसका कलर डार्क ग्रीन था, अब लाइट ग्रीन हो गया है। और ये दो से तीन महीने तक अचार ख़राब नहीं होता है, ना इसमें कोई तेल है ना कोई मसाला, फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में। आप इसे दाल चावल रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे छोटी वाली हरी मिर्ची की भी अचार बनाई हूँ। ये थोड़ी तीखी होती है और इसे बच्चे खाना नहीं पसंद करते हैं, इसलिए मैं बड़े वाले मिर्ची बनाई हूँ, क्योंकि इसे बच्चे भी बहुत शौक से खाते हैं, क्योंकि ये तीखी नहीं होती है। आप इस रेसिपी को बिना मेहनत बिना झंझट के बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगेगी। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।